नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको पालक जूस से होने वाले कुछ स्वास्थ्य लाभ के बारे में बताएंगे। पालक के फायदे स्वास्थ्य के लिए अच्छे होते हैं, लेकिन क्या आप पालक के जूस के फायदे जानते हैं? यदि आपको पालक का पूरा फायदा चाहिए तो पालक का जूस पीना सबसे ज़्यादा फायदेमंद होता है। वास्तव में पालक हमारे शरीर को ऊर्जा दिलाने और मांसपेशियों को मजबूत करने का सबसे बेहतरीन तरीका होता है। सामान्य रूप से पालक चुकंदर और काले परिवार का सदस्य है। पालक में मौजूद पोषक तत्व और खनिज पदार्थ हमें शरीर को कई प्रकार की स्वास्थ्य समस्याओं से बचाते हैं। यदि विटामिन की बात की जाए तो पालक के जूस में vitamin K, vitamin A, manganese, folate, magnesium, iron, vitamin C, vitamin B two, vitamin B six, vitamin E, calcium, potassium, phosphorus, fibre, copper, protein, zinc और ओमेगा थ्री जैसे विशेष पोषक तत्वों की उच्च मात्रा पाई जाती है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं इससे होने वाले कुछ स्वास्थ्य लाभ के बारे में। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। पालक खाने या इसके जूस पीने से हम अपने शरीर में खून की कमी को बड़ी ही सरलता से दूर कर सकते हैं। इसके लिए आप पालक के जूस का सेवन करें। ऐसा कुछ दिन तक ही करने से खून की कमी दूर हो जाती है। पालक के जूस का सेवन करने से खून भी साफ होता है। गर्भवती महिलाओं के शरीर में और उसके पेट में पल रहे बच्चे के शरीर में खून की भरपाई करने के लिए पालक का सेवन ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा भी पालक का जूस या इससे बनी सब्जी का सेवन करने से गर्भवती महिलाओं को काफ़ी लाभ मिलता है। अक्सर बीमार पड़ जाना, किसी भी चीज़ का इन्फेक्शन जल्दी हो जाना, थोड़ी सी भी धूल धुएं में कोई ना कोई समस्या हो जाना आदि शरीर में इम्यून सिस्टम की खराबी की वजह से होता है। अगर आप का इम्यून सिस्टम कमज़ोर है तो पालक का जूस का सेवन करना आपको चाहिए, इससे आपको बहुत ही लाभ मिलेगा। पालक का सेवन करने से बालों की कई समस्याएं जैसे बालों का टूटना, झड़ना, कमज़ोर पड़ जाना आदि से भी छुटकारा मिल सकता है। अपने बालों को समस्याओं से मुक्त करने के लिए आप रोज़ पालक का एक गिलास जूस का सेवन कीजिए।
कुछ दिन तक पालक का सेवन आपकी त्वचा को मुलायम बना सकता है और त्वचा के रूखेपन को भी दूर कर सकता है। अगर आप पालक के जूस का सेवन करते हैं तो इससे आप अपनी त्वचा काफ़ी हद तक मुलायम बना सकते हैं। अगर आपके सीने में जलन हो रही है तो आप पालक के जूस का सेवन करें या फिर पालक खाएँ। ऐसा करने से सीने की जलन दूर हो जाती है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।